है दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग जानेंगे सलफर फटलाइजर के वारे में और इसमें जो आपका दानेदाल सलफर आता है और जो पौडरो सलफर आता है इन दोनों में से आपको किसका उपयो करना चाहिए और सलफर के जो है कौन-कौन से फायदे आपको फसलों के अंदर देखने को मिलेंगे इनकी जो है डोज कितनी रहती है परफेक्ट और इसके साथ साथ इनका काम क्या होता है पौधों के अंदर इन सभी के वारे में जो है आज किस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे तो इससे पहले यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सस्क्राइब करना जो है मत भूलिएगा किसान भाइगों जो आपका सब्फर फटलाजर है यह आपका दूटिये पोश्टत्त है जो आपके प्राइमरी पोश्टत्त है वो तो आपके नाइट्रोजन फासपोर्स और पोटेशियम है और जो आपका ऑजाने के समय होता है किसान भाई जो हैं बौई के समय डालते हैं तो वैसे तो अगर सही समय है सलफर लालने का वो भूगाई के समय ही होता है यदि आप जो बेसल डो डालते हैं जो अनिखाते डालते हैं उसी मिलाकर जो है आप سलफल जो है नीचे डाल सकते हैं और जी तो युण तो उस समय आपको जो दानेदार सलफल आता है जिसको की हम लोग बेंटोनाइट सलफर बोलते हैं जो कि 90% होता है यानि कि उस सलफर का जो है आपको जब आप बुवाई करें चाहे आप गेहों की बुवाई कर रहे हो चाहे आप सबजी वर की फसलों की बुवाई कर रहे हो तो उस समय जो है आपको जो सलफर का उपयो करना है वो आपको केव कि जड़ का विकास होता है उसको पौधे जो है अच्छे से खीच लेगते हैं यदि आप उस समय पाउडर वाला सलफर डाल देंगे तो उससे होगा क्या कि वह आपका एकदम सिकार करता है जब कि दोखर कुम स्कार करते हैं इसका आपड़ी फचो बड़ी हो जाए तब अनिकहार मिलाकर बड़ी फचलों की ऊपर आप का हुपियो करेंगे तो आपको जो है इसका रियल्ट तुरंट मिलेगा जो आपका दानेदा सलफर होता है इसका रियल्ट जो है आपको हलका लेट मिलता है यानि कि इसका रियल्ट है धीर धीरे मिलता है कोई कि ये सलो जो है रिलीज होता है प्रंतु जो आपका पौडर वाला जो सलफर होता इसका रियल्ट मिल जाता है यानिकि आपको जब आपकी फसल बढ़ी हो जाए और तब जो है आपको पौडर फांवाला जो है सलफर का उपयोग करना तही है उसकी जो मात्रा है तकरीबन आपको पाउडर वाले की तकरीबन आपको तीन से लेकर के चार किलो प्रती एकड के हिसाब से लेनी है यानि कि जो आपका देनल सलफर था उसकी मात्रा तकरीबन आपको दस किलो प्रती एकड जो आपका पाउडर फाउम वाला सलफर है इसकी मात्रा जो है तकरीबन आपको तीन से चार किलो प्रती एकड़ के हिसाब से रखनी है अब ये बात आती है कि इसका काम क्या होता है सलफर का तो जो हमारे पौधों की जो नई कलिकाए बनती यानि की बुलकल जो उपरी पतियां होती है उनमें जो पीलापन आता है वो सलफर की कमी से ही आता है यानि कि अच्छी हर्याली के लिए जो आपकी नई कलिकाएं है जो आपकी नई पतियां निकलती है उनकी अच्छी हर्याली के लिए सलफर का उपयोग पिया जाता है और इसके साथ साथ जो आपका संदफर होता है यह बहुत सारे अनफाइदेवी जो है करता है को यह एक नेचरल फंगी साड़कावी कारे करता है नेचरल माइटी साड़कावी जो है आपका संदफर पौधों के अंदर कारे कर देता है और इसके साथ साथ किसान जो आपकी तेल की मात्रा को बढ़ाता है और इसकी क्वाल्टी को भी अच्छे ढंक से बढ़ाता है यानि कि इन सलफर का जो है एक अलग ही विशेश महात्र जो है फसलों के अंदर होता है यानि कि मैंने आपको चीज बताए कि यदि आप वाई कर रहे हैं तो आप दानेदा सलफर का लेंगे तो यह थी जैनिकारी सलफर फट लाजर के वारे में यदि आपको जैनिकारी पसंद आई हो तो किर्पया हमारी चैनल को आप लोग सस्क्राइब करना जो है मत भूलिएगा धन्यवाद